ब्लॉक को रखेंगे और राइट इंक्लाइन फिक्स इंक्लाइन समझ रहे हैं तो उस पर जो नॉर्मल लगेगा उसकी वैल्यू कित्ती होगी यदि कोई भी और फोर्स नहीं है तो mg cos theta तो यहाँ पर friction कितना हो जाएगा mu mg cos theta किदर लगेगा यदि अपने ब्लॉक को ऐसी रखा हुआ है तो mg sin theta नीचे खीच रहा होगा तो किदर लगेगा उपर लगेगा ठीक है कर लेंगे इतना सट्राइए ठीक